प्रधान मंत्री नरीद मोधी ने आयोध्यापर फैसले के बाद देश को समोधित किया प्या मोधी ने कहा कि आयोध्यापर कोट ने फैसला सुनाया है जिसके पीछी सैक्रो वर्षों का एक इतिहास रहा है पुरे देश की ये इच्छा थी कि इस मामले में अदालक में हर रोज सुनवाई हो और आज फैसला आ चुका है प्यामोधी ने कहा कि दशकों तक चली न्याय प्रक्रिया और उस प्रक्रिया का समापन हुआ है पुरी दुनिया मानती है कि भारत दुनिया का सबसे बड़ा लोगता अंतरक देश है फैसला आने के बाद जिस तरह से हर वर्षों के लोगों ने खुले दिल से इसे स्विकार किया है भारत की परवप्रा को ये दिखाता है साथियों सर्वोच अदालत का ये फैसला हमारे लिए एक नया सवेरा लेकर के आया है इस विवात का भलई कई पीडियों पर असर पड़ा हो लेकिन इस फैसले के बात हमें ये संकल्प करना होगा कि अब नई पीड़ी नए सरे से न्यू इंडिया के निर्मान में जुटेगी आईए एक नई शुरुवात करते हैं अब नए भारत का निर्मान करते हैं आज निर्में आ चुका हैं दसकों तक चली न्याय प्रक्रिया और उस पूरी प्रक्रिया का अब समापन हुआ है साथियों पूरी दुनिया ये तो मानती ही है कि भारत दुनिया का सबसे बड़ा लोकतांत्रिक देश है आज दुनिया ने ये भी जान लिया है कि भारत का लोकतांत्र कितना जीवन्त है और कितना मजबूत है हमारे बीच का सवहार्थ हमारी एक्ता हमारी शान्ती हमारा सद्भाव हमारा सने देश के विकास के लिए बहुत महत्पपून है